हेलो एवरीवन, और आप सभी का rutukai यूट्यूब पर स्वागत है। और आज जो हम यहाँ पर चर्चा का विषय रखेंगे वो रहेगा एलआईसी की ipo, जो भारतीय जीवन बीमा निगम है, life insurance corporation of India. तो उन्होंने ipo लाने के लिए प्लान करा था, जो कि बहुत पहले से ही काफ़ी चर्चा में रहा था एलआईसी का ipo, और बेसब्री से इंतज़ार भी कर रहे थे बहुत सारे लोग। तो एलआईसी ने अनाउंसमेंट कर दिया है कि वो अपने ipo के साथ में बहुत जल्द आने वाला है। और ये माना जा रहा है कि अभी तक का ipo stockmarket में यानी कि सबसे बड़ा लार्जेस्ट ipo होगा, initial public offering entire world में आप कह सकते हो। और इवन एलआईसी जो है, जैसा कि आपको पता है, इंश्योरेंस कॉरपोरेशन में भारत का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है ये। इस वजह से कहीं ना कहीं अगर आप एलआईसी जैसे मतलब कहीं ना कहीं कंपनी का शेयर आप रखते हो, इक्विटी अगर आपके पास में है, तो वो आपके लिए बहुत ही मतलब कह सकते हो आपकी पॉजिटिव माना जाएगा, आपके लिए एक स्टेबल माना जाएगा। तो इस वजह से हम देखते हैं कि क्या आपको एलआईसी के ipo में इन्वेस्ट करना चाहिए और किस तरीके से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्या नियम कायदे कानून हैं, किस कब तक अनाउंस किया जाएगा, डेट क्या होगा उसका, क्या प्राइस रखा जाएगा, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, सब चीज़ हम बहुत ही यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे और आपके साथ साझा करेंगे। आपको सिर्फ इस वीडियो तक बने रहना है, पूरे वीडियो को देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो पसंद हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और यहाँ पे आज आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो सबसे पहली चीज़ हम जानते हैं ipo होता क्या है। अगर आपसे पूछा जाए इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग ये होता क्या है, तो पहली चीज़ तो हम ipo के बारे में समझते हैं आप सभी से। तो एक ipo जो है वो रेफर करता है प्रोसेस ऑफ ऑफरिंग शेयर्स, कहीं ना कहीं शेयर को ऑफर किया जाता है एक प्राइवेट कॉरपोरेशन के द्वारा पब्लिक में नए स्टॉक के इशुएंस के लिए। ठीक है, जैसे कि एक कंपनी, जैसे यहाँ पे एलआईसी का आप एग्जांपल ले सकते हैं। एलआईसी जो है वो कहीं ना कहीं शेयर ऑफर कर रही है, प्राइवेट कॉरपोरेशन भी कर सकते हैं, पब्लिक भी कर सकते हैं। यहाँ पे एलआईसी जो है वो पब्लिक है और पब्लिक के बीच में, आम इंसान के बीच में निग स्टॉक इशुएंस करके, एक नया स्टॉक इशू करके। ठीक है, और ipo जो है उससे प्रोवाइड करता है कंपनीज को एक अपॉर्चुनिटी कि वो ऑब्टेन कर सके कैपिटल। जब भी कैपिटल की ज़रूरत होगी, पैसों की ज़रूरत होगी, तो ipo कंपनीज जो है वो रेस करते हैं, कहीं ना कहीं वो आईपीओस को मतलब लाते हैं market में। ठीक है, ताकि शेयर को ऑफर कर सके प्राइमरी market में और उससे पैसे निकाल सके। तो प्राइमरी market में किया जाता है। ठीक है, जो भी लोग अगर वो Competitive Exams की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये आपको ध्यान रखना, ipo जो होता है वो प्राइमरी market का हिस्सा होता है, ना कि सेकेंडरी market का। ठीक है, तो आपको क्लियर हो गया होगा। ipo जनरली क्या होता है कि मतलब एक तरीका होता है जिससे कि शेयर्स को मतलब ऑफर किया जाता है प्राइवेट कॉरपोरेशन का पब्लिक में नए स्टॉक को इशू करके। और ये वही कंपनीज जो हैं जो कि रिक्वायरमेंट निकाला जाता है सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन के द्वारा, एसईसी नाम की एक मतलब एक्सचेंज कमीशन है, तो उनके द्वारा जो भी रिक्वायरमेंट्स निकाला जाता है ipo को होल्ड करने के लिए, वही मतलब ipo को ला सकते हैं। और ये एक तरीका है कैपिटल को गेन करने के लिए, ऑब्टेन करने के लिए शेयर्स निकाल करके प्राइमरी market में, ठीक है। और कंपनीज जो है वो हायर करते हैं investment बैंक्स वगैरह को market के लिए, गॉज डिमांड के लिए, और ipo का प्राइस रखा जाता है, डेट रखा जाता है। और इस तरीके से सरल भाषा में समझा जाए तो आप ipo में इन्वेस्ट करके आप कहीं ना कहीं मतलब कंपनी जो है, जैसा कि अगर सौ रुपये का शेयर कंपनी ने निकाला और उसमें दस शेयर उसको बेचना है, अब उसके लिए वो अगर उसको एक हज़ार की ज़रूरत है तो वो यही काम को करेगा और हम जैसे दस लोग जो हैं वो उस शेयर को ख़रीदेंगे और कहीं ना कहीं कंपनी जो है वो अपना शेयर भी दे देगी और उनको एक हज़ार रुपये भी मिल जाएंगे, ठीक है। आप फ्यूचर में जा कर के उन शेयर को ट्रेड कर सकते हो, सेल कर सकते हो, वो आपके हाथ में है। ये है पूरा का पूरा ipo का प्रोसेस। ज़्यादातर लोग प्रॉफिट के हिसाब से उसको सेल कर देते हैं, बाकी आपके ऊपर होता है, ठीक है। अब हम आते हैं एलआईसी का ये जो ipo है, सबसे पहले इस चीज़ को समझने के लिए एलआईसी अपने आप में किसी को पहचान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जनरली ipo में आप जब भी इन्वेस्ट कर रहे हो आप उस कंपनी को देखो, कहीं ना कहीं उसका टर्नओवर क्या है, कहीं ना कहीं उनकी प्रॉफिट मार्जिन क्या है, हर तरीके से आप उनको एनालिसिस करके तभी आप इन्वेस्ट करो। क्योंकि बिल्कुल आपने देखा होगा जोमेटो वगैरह ने बहुत अच्छा परफॉर्म कर दिया, वहीं कार ट्रेड वगैरह जो है वो आज भी उनका जो ipo है वो माइनस में ही चल रहा है। साथ ही साथ आप देखिएगा कहीं ना कहीं मतलब जिस तरीके से मतलब रोलेक्स रिंग्स वगैरह भी इंप्रूवमेंट दिखाई हैं, तो ipo का फ्लक्चुएशन बना रहता है, आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो। पेटीएम वगैरह जैसे आप देखिए वो भी काफ़ी ज़्यादा लॉस में ही रह गया, तो इस तरीके से आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो, तो इसीलिए उसका आपको रूट पता होना चाहिए। खैर एलआईसी का तो जनरली सभी को पता है, लेकिन बेसिक बातें अगर कहीं जाए तो एलआईसी जो है वो investment और इंश्योरेंस का एक कॉरपोरेशन है, जिसका ओन यानी कि ओनरशिप जो है वो भारत सरकार के पास में है, ठीक है। और इसके भी Disinvestment की बात करी जा रही है, जो कि हम यहाँ पर देखेंगे कि क्या एलआईसी का Disinvestment करना सही होगा या नहीं। इसके साथ ही इकलौता लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है जो कि भारतीय पब्लिक सेक्टर में लाई करता है, ठीक है। इस वजह से कहीं ना कहीं मतलब आप कह सकते हो कि बहुत ही बड़ा एलआईसी का अपने आप में मतलब वर्चस्व है, जो आपको समझने की ज़रूरत है, ठीक है। और एलआईसी का ipo जो है वो उस वक्त आ रहा है जब मार्केट्स वॉलेटाइल हैं, कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहे हैं। साथ ही साथ जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं, जो FPIs हैं, ठीक है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स मतलब कि वो इन्वेस्टर्स जो हमारे पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करते हैं, stockmarket में इन्वेस्ट करते हैं, तो वो जो है वो पुल आउट कर रहे हैं भारतीय stocks से। और वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यूएस का जो फेडरल बैंक है वो टाइटन कर रहा है अपने रेट्स को, यानी कि वहाँ जो रेट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं वो ज़्यादा बढ़ा दिए गए इंटरेस्ट रेट्स को। तो इस वजह से कहीं ना कहीं यूएस में गिल्ट एज सिक्योरिटी है। साथ ही साथ यूएस कैसा है कि अपने आप में ट्रस्टी है, तो इस वजह से जो FPIs हैं भारत में जिन्होंने इन्वेस्ट किया था वो अब यहाँ से पुल आउट कर रहे हैं और वो जाकर के यूएस में मतलब फेड बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इस वजह से कहीं मतलब वहाँ के sharemarket, वहाँ के stocks में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इस वजह से कहीं ना कहीं L I, L I C का ipo जो इस समय आ रहा है, जहाँ market की स्थिति काफ़ी फ्लक्चुएट कर रही है, काफ़ी वॉलेटाइल है, क्या ये लाना सही होगा?
और एलआईसी कहीं ना कहीं उनतीस करोड़ का पॉलिसी होल्डर बेस है, जो कि माना जा रहा है कि ये ipo जो है वो काफ़ी आगे जाएगा। तो 29 करोड़ इसके पॉलिसी होल्डर्स हैं सिर्फ। हमारे देश की आबादी जो है वो 130 करोड़ की है रफली, और उसमें से लगभग लगभग आप कह सकते हो 30 करोड़ की आबादी एलआईसी की ही पॉलिसी होल्डर्स हैं। अच्छा, इस इशू के डिटेल्स की बात कर ली जाए तो बहुत ज़्यादा कुछ सामने नहीं आया है। सिर्फ ये है कि जो इनिशियल पब्लिक ऑफर होगा वो इकतीस दशमलव बासठ करोड़ यानी 31.62 करोड़ के आसपास होगा, इक्विटी वगैरह, जिसमें नेट ऑफर किया जाएगा, जिसमें एम्प्लॉय रिजर्वेशन पोर्शन भी होगा, जो भी एम्प्लॉयज़ मतलब काम करते हैं उनके लिए भी पाँच परसेंट रखा जाएगा। साथ ही साथ पॉलिसी होल्डर को भी रिजर्वेशन दिया जाएगा, दस परसेंट रखा जाएगा, हम उसको भी अभी बात कर लेंगे उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। साथ ही ipo जो है वो फाइव परसेंट मतलब एम्प्लॉयज़ के लिए रहेगा और government जो है वो रिटर्न करेगी नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है। इसके अलावा मतलब कहीं ना कहीं Disinvestment की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं कि फाइव परसेंट जो है वो आपका देखने को मिल जाएगा और नाइन्टी फाइव परसेंट government के पास ही रिटेन रहेगा। और एलआईसी जो है वो निकाला जाता है अर्निंग पर शेयर के बेसिस पे, ठीक है। और इसके अलावा कहीं ना कहीं मतलब बेसिकली सेबी जो है वो माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ दिन के अंदर अंदर मतलब इस ऑफर को ला देगा और ipo का जो प्रोसेस होगा, जो लिस्टिंग होगा वो मार्च 2022 तक, यानी कि इस ईयर के मतलब लास्ट क्वार्टर के, मतलब इसी वार्षिक ईयर के लास्ट क्वार्टर में, मतलब मार्च 2015 मार्च जनरली एक्सपेक्टेड डेट रखा गया है, 2022 तक किया जाएगा। सो let's see जैसा भी रहेगा। और इसके अलावा अगर government की बात कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं मतलब government जो है वो एंटाइटल्ड है एंटायर प्रोसीड्स जो भी मतलब यहाँ का रहेगा। और एलआईसी कहीं ना कहीं मतलब अपने आप में जाना जाता है, सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर कंपनी है, तो कहीं ना कहीं government का इससे बहुत बड़ा एक मतलब डिमांड रहेगा, क्योंकि government जो है वो Disinvestment का उनका जो टारगेट रहा है अठहत्तर हज़ार करोड़ का, सेवेंटी एट थाउजेंड करोड़ का, तो वो अभी तक मतलब अचीव नहीं करा जा सका है। तो एलआईसी को डिसइन्वेस्ट करके उनको कहीं ना कहीं काफ़ी कुछ मिलेगा। इवन फिस्कल डेफिसिट, बजट और इकोनॉमिक सर्वे आप हमारे rvstudyzone के यूट्यूब चैनल पे जाकर के देख सकते हो। वहाँ एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से फ्री ऑफ कंटेंट में बहुत ही अच्छे मतलब कंटेंट को कवर करा जा रहा है। इवन daily MCQ Series भी चलाया गया है, आप जाकर के देख सकते हैं। तो वहाँ आप मतलब कहीं ना कहीं मतलब फिस्कल डेफिसिट का जो टारगेट है वो भी रीच नहीं हो पा रहा है। तो इस वजह से फिस्कल डेफिसिट के टारगेट को भी मतलब बैलेंस करने के लिए, Disinvestment वगैरह को भी बैलेंस करने के लिए ये जो एलआईसी का आईपीओ है उससे बहुत ही बड़ा मतलब एक बूस्ट मिल सकता है भारत सरकार को कि अपने डेफिसिट को वो कहीं ना कहीं कम कर सकें। साथ ही साथ कहीं ना कहीं यहाँ की जो लिस्टिंग होगी शेयर्स की वो हायर विजिबिलिटी पे होगी, प्रोफाइल पे होगी, इन्वेस्टर्स जो होंगे वो कहीं ना कहीं ट्रेड कर सकेंगे उन शेयर्स पर, और साथ ही साथ इससे ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आएगा, यानी कि अब एलआईसी को आंसरेबल होना होगा government को लेकर के भी, अपने इन्वेस्टर्स को भी इन्फॉर्म करना होगा, सभी डिटेल्स जो भी होंगे वो तक भी मतलब उनको एक्सचेंज करने होंगे, यानी कि सभी जो भी प्राइस सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होगा उन तक को भी, यानी कि एलआईसी जो है वो अब वो अकाउंटेबल हो जाएगा इन्वेस्टर्स को लेकर के भी, जो कि माना जा रहा है कि इससे high level of corporate governance आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब अच्छा, इसमें कौन अप्लाई कर सकता है, सबसे बड़ी बात इसमें अप्लाई कौन कर सकता है, ठीक है। तो पहली बात तो ये है कि अ पोर्शन ऑफ शेयर्स जो है वो कहीं ना कहीं मतलब पाँच परसेंट जो है वो उनके एम्प्लॉयज़ के लिए रहेगा, ठीक है, जैसा कि हमने देखा है पाँच परसेंट जो है वो एम्प्लॉयज़ के लिए होगा, दस परसेंट जो है वो पॉलिसी होल्डर्स के लिए रहेगा, ठीक है। पॉलिसी होल्डर्स के लिए एक क्लॉज है, खैर ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो पाँच परसेंट जो एम्प्लॉयज़ जो एलआईसी में काम कर रहे हैं ये पाँच परसेंट उनके लिए रहेगा और दस परसेंट जो पॉलिसी होल्डर्स हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। खैर उनके लिए एक क्राइटेरिया है कि ये जो मतलब दस परसेंट वाला प्रावधान है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, मतलब कि पॉलिसी होल्डर्स, उन पॉलिसी होल्डर्स को नहीं मिलेगा जो सपोज़ एक एग्जांपल यहाँ पे हम बताते हैं कि सपोज़ एक मतलब कपल हैं, ठीक है, एक पति पत्नी है और दोनों का ही मतलब यहाँ पे सबका एक अपना सेपरेट demataccount होना चाहिए और आपको पैन कार्ड आपका जो है पैन नंबर वो जाकर के एलआईसी के ऑफिशियल वेबसाइट से 28 फरवरी 2022 तक के अंदर अंदर आपको पोर्टल पर जाकर के लिंक करना होगा, ये आपको ध्यान रखना है। इससे बाद अगर आप करिएगा तो आप इस ipo के लिए एलिजिबल नहीं रहिएगा। तो 28 फरवरी 2022 जो है उसके अंदर अंदर ही आपको पैन नंबर अपना एलआईसी के ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर के आपको लिंक करना होगा। आप LIC डॉट मतलब इंडिया आप उनके वेबसाइट पे जाइएगा और वहीं से आप मतलब इस चीज़ को कनेक्ट कर पाइएगा। आप अपने पैन कार्ड को वहाँ पे जोड़ दीजिएगा, आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, आप उस ओटीपी को मतलब वहाँ पे डालिएगा और साथ ही साथ आपका मतलब काम हो जाएगा और वो आराम से आप कर लीजिएगा। इसके अलावा कहीं ना कहीं वो लोगों को नहीं रखा जाएगा। और बिडिंग किस तरीके से करना है तो आप एसबा या यूपीआई के तहत पेमेंट कर सकेंगे। एसबा यानी कि इंटरनेट बैंकिंग या फिर यूपीआई के तहत आप इस चीज़ को कर पाइएगा, ठीक है, पेमेंट वगैरह। और साथ ही साथ पॉलिसी होल्डर्स को ध्यान में मतलब एक्सपेक्टेड प्राइस बैंड अभी कुछ बताया नहीं गया है, चार सौ से छः सौ रुपये तक का भी हो सकता है, इससे ज़्यादा का भी हो सकता है, कुछ फिक्स नहीं है। खैर मतलब इवन पंद्रह सौ से सोलह सौ तक का भी हो सकता है, तो we can't say अभी इस चीज़ में, ठीक है। और इसके अलावा मतलब उनको किनके लिए नहीं होगा जो हमें देखना था, तो यहाँ पे एनआरआई वगैरह सभी लोग कर सकते हैं, जो भी भारतीय मतलब हैं वो भी कर सकते हैं। जॉइंट लाइफ जिनका है, जैसे दो पॉलिसी होल्डर्स, ठीक है, वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं under policy holder reservation portion category, यानी कि पैन नंबर अगर उस एप्लीकेंट का मतलब जैसा कि हमने बताया एक ही मतलब कपल है, अब वो दोनों का मतलब demataccount एक है, ठीक है, पैन नंबर एक ही है, तो वो अलग-अलग नहीं ले सकते हैं, ठीक है, यानी कि सेपरेट demataccount होना चाहिए और वो उसी के तहत उनको मिल पाएगा। इसके अलावा कहीं ना कहीं मतलब बिडिंग वगैरह जो है वो आपको देखने को मिल ही जाएगा, लॉक इन पीरियड वगैरह भी मिल जाएगा आपको इस चीज़ में। और साथ ही साथ कहीं ना कहीं मतलब इसके अलावा अगर हम बात कर लें तो हम कह सकते हैं कि मतलब अप्लाई करने वाली बात पे तो पाँच परसेंट हमने देखा एम्प्लॉयज़ के लिए, दस परसेंट हमने देखा पॉलिसी होल्डर्स के लिए, और इसके अलावा मतलब माना जा रहा है डिस्काउंटेड प्राइस पे भी होगा इनके लिए। तो ये जो डिस्काउंट होगा इस पर कुछ बहुत ज़्यादा नहीं कहा गया है, मे बी पाँच परसेंट का डिस्काउंट पॉलिसी होल्डर्स वगैरह को देखने को मिल जाए। तो अभी कुछ श्योर नहीं है, लेकिन हाँ डिस्काउंट प्राइस पे होगा, मे बी फाइव परसेंट का हो, तो ये आप मतलब ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ थर्टी फाइव परसेंट जो है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए होगा, तो जो पॉलिसी होल्डर्स भी नहीं है, जो एम्प्लॉयज़ भी नहीं है, उनके लिए भी मतलब आप कह सकते हो कि थर्टी फाइव परसेंट रिटेल इन्वेस्टर्स, जो मतलब हम आप जैसे लोग जो बार बार मतलब अप्लाई करते हैं I P Os में, तो वो आपको देखने को वहाँ पे मिल जाएगा। और साथ ही साथ कहीं ना कहीं मतलब ये माना जा रहा है कि सिक्सटी परसेंट जो होगा वो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स होंगे, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स होंगे, ठीक है। अब अपने आप में इसमें काफ़ी सारे चैलेंजेस जुड़े हुए हैं। अब इन चैलेंजेस की बात कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं जैसे कि हमने देखा कि Disinvestment का टारगेट भारत सरकार को अठहत्तर हज़ार करोड़ का है, जो कि अभी तक मीट नहीं किया गया है। तो इस वजह से उनको ये चीज़ मतलब ध्यान में है कि ये चीज़ उनको कहीं ना कहीं सही करना है। और इसके अलावा कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ जा रहा है, महंगाई दर जो है वो वर्ल्ड वाइड बढ़ रहा है, तो सेंट्रल बैंक्स जो वर्ल्ड के हैं वो इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा दे रहे हैं, तो जो इक्विटी मार्केट्स होंगे वो कहीं ना कहीं प्रेशर में होंगे आने वाले समय में। और अगर इंटरेस्ट रेट्स बढ़ता है यूएस जैसी कंट्री में और बाकी के डेवलप्ड मार्केट्स में, तो उससे कहीं ना कहीं जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं भारत के, वो पैसे को निकाल लेंगे इमर्जिंग मार्केट से, जैसे कि इंडिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, इन सब के जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं और वहाँ के जो इक्विटी मार्केट्स होंगे वो मूव कर जाएंगे यूएस के ट्रेजरी बॉन्ड्स वगैरह में। इससे ना सिर्फ प्रेशर पड़ेगा सेकेंडरी मार्केट में, बल्कि रिड्यूस कर देगा जो भी लिक्विडिटी भी अवेलेबल होगा investment वगैरह के लिए, जैसे प्राइमरी मार्केट इशुएंसेस वगैरह जो भी प्राइमरी मार्केट इशू करते हैं उनको भी लेकर के प्रॉब्लम होगा। साथ ही साथ डिक्लाइन देखने को मिलेगा इक्विटी मार्केट वगैरह में भी नियर टर्म में, जिससे रिड्यूस होगा government का जो भी एक एबिलिटी होती है ना कि मतलब प्रीमियम वगैरह को लेकर के, ये भी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। और इन्वेस्टर्स को बहुत ही ध्यान से इस चीज़ में कहीं ना कहीं investment वगैरह की बात मतलब करनी होगी। और इसके अलावा कहीं ना कहीं मतलब अगर आप LIC IPO की बात कर लेते हो तो जैसा कि हमने आपसे कह दिया कि आपको मतलब 15 मार्च से बिडिंग वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो आप 15 मार्च से बिडिंग वगैरह मतलब एक्सपेक्टेड डेट है मार्च 2022 तक होपफुली आ ही जाएगा। 400 से 500 भी हो सकता है, 1500 से 600 तक, 1600 तक का भी हो सकता है प्राइस। तो उसके लिए हम कुछ मतलब फिक्स्ड नहीं कह सकते हैं। और साथ ही साथ मतलब आप साथ ही साथ जो मैक्सिमम लिमिट होगा वो 2 लाख तक का मतलब परचेस किया जा सकता है, मतलब 2 लाख तक का ही आपको देखने को मिलेगा। demataccount वगैरह आप ओपन कर सकते हो, आप अप्लाई कर सकते हो। और जैसा कि हमने बताया आपको पैन नंबर जो है वो कनेक्ट करना होगा। पैन नंबर आपको कनेक्ट करने के लिए मतलब आपको एलआईसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, L I C India dot in, और वहाँ से आपको होम पेज में सेलेक्ट करना होगा ऑनलाइन पैन रजिस्ट्रेशन ऑप्शन। वहाँ आपको मिल जाएगा ऑनलाइन पैन रजिस्ट्रेशन ऑप्शन, और वहाँ पर जाके आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना होगा। आपका करेक्ट आपको ईमेल एड्रेस डालना है, पैन नंबर, मोबाइल नंबर और एलआईसी का पॉलिसी नंबर, और कैप्चा कोड आपको भरना है, ओटीपी लेना है, फिर ओटीपी वेरीफाई होते ही आपका सबमिट हो जाएगा उस पोर्टल पे पैन नंबर, ठीक है। और इसके अलावा कहीं ना कहीं मतलब आपको इससे जुड़ा जो भी समस्या होगा आप बिल्कुल हमारे मतलब वेबसाइट है classyrvzone2917.com, हम इस पर भी एक फ्रेश आर्टिकल लाएंगे इस चीज़ को लेकर के, आप वहाँ इसको पढ़ सकते हो बहुत ही आसानी से, आपको काफ़ी कुछ चीज़ें समझ आ जाएंगी जो भी आपको समस्या होगी इस चीज़ को लेकर के। और बहुत ही अच्छा मौका है, तो हम यही कहेंगे कि आप लोग इसको भुनाने की पूरी कोशिश करिएगा। बिल्कुल ये जो भारत में मंदी चल रही है, कहीं ना कहीं जो भी हमने देखा जो भी समस्याएं हैं उसको दूर करने में बहुत ही ज़्यादा मतलब वाइटल रोल प्ले कर सकता है एलआईसी का आईपीओ। तो आप इसको पूरी तरीके से ट्रस्ट कर सकते हो और कहीं ना कहीं मतलब कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि मतलब हो सकता है आपको ये चीज़ मतलब बहुत ही बेसब्री से जो इंतज़ार था उस चीज़ को हम मतलब समझा पाए होंगे कि क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से मतलब आपको ये चीज़ें क्लियर रखेंगी। ठीक है, डिस्काउंट वगैरह का जो भी बात था वो भी हमने देख लिया। और इसके अलावा कहीं ना कहीं जो डेट है वो अभी कुछ फिक्स नहीं है, लेकिन जो भी पैंसठ हज़ार चार सौ करोड़ के आसपास का जो भी ये मतलब रहेगा उस चीज़ को मतलब मार्केट इशू जो होगा तो वो देखने को मिल जाएगा। हम उसको मतलब जब भी जो डेट आएगा, ये ऐसा कुछ मतलब माना बस जा रहा है दस पंद्रह मार्च के आसपास में, और तीन चार दिन का ही मौका मिलेगा। और कहीं ना कहीं इकतीस दशमलव बासठ करोड़ हमने देखा ये होगा, और दस परसेंट डिस्काउंट एम्प्लॉयज़ और पॉलिसी होल्डर्स के लिए रहेगा। और साथ ही साथ कहीं ना कहीं मतलब आप लॉट में इसको ख़रीद सकते हो। और इसी के साथ हमारा ये जो वीडियो है हम इसको यहीं पे एंड करते हैं। आप इस चैनल को बने रहिए, जुड़े रहिए, और जैसा कि हमने कहा कि rv study zone भी यूट्यूब चैनल है, आप वहाँ से मतलब अगर आपको क्वालिटी कंटेंट चाहिए पढ़ाई के पर्सपेक्टिव से, नॉनदलेस कोई भी एग्जाम हो या फिर आपको नॉलेज भी चाहिए, आप जुड़ सकते हैं, हमारे वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम अच्छे कंटेंट के साथ आपको मिलते रहेंगे। स्टिल कोई डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में ओपन है, आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।